हाई गाइस आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में तो आज हम बनाएंगे मैगी मैंचूरियन तो चलिए बनाना सुरू करते हैं सबसे पहले हम गैस पे एक कडाही कराएंगे और इसमें हम डालेंगे एक गिलास पानी अब पानी गर्म हो चुका है अब हम इसमें डाल देंगे दस रुपिय वाले दो पैकेट मैगी के और इसे हम दो मिनिट के लिए हाई फिलेम पे पकाएंगे तो अब दो मिनिट पूडे हो चुके वर मैगी अच्छे से पकच चुका है अब हम गैस को बंत कर लेंगे और इसे ठंडा होने देंगे तो अब मैगी ठंडा हो चुका है अब हम इसमें डाल देंगे 2 चम्मच कॉर्ण फ्रॉट दो चम्मच चावल का आटा आप नहीं डालना चाहते हैं तो इसे skip कर सकते हैं आधी छोटी चम्मच मिर्ची पौडर एक चोथाई छोटी चम्मच नमक एक बड़ी चमच सेजवान चतनी और मैगी का टेश्ट मेकर इसमें नमक होता है इसलिए हमने यहाँ पर नमक कम डाला है एक छोटे साइज का प्याज जिसे हमने बारी काट लिया है अब हम इसे हाथों से मिलाएंगे क्योंकि चमस से मिलाने में इसे नहीं होगा तो हमने इसे मिला लिया है अब हम एक प्लेट में छोटे पैकेट मैगी का डालेंगे और इसे हम अच्छे से तोर लेंगे छोटे छोटे टुकड़ों में तो हमने इसे अच्छे से तोड़ लिया है अब हम मैगी बॉल्स बनाएंगे साइज छोटा या बड़ा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं अब हम इसे सुखे मैगी में लपेट करके इस तरह से कर देंगे इसी तरह हम सभी मैगी को बॉल्स गुना कर तयार कर लेंगे अगर आप उपर से सुखे मैगे नहीं लगाना चाहते हैं तो आप इस तरह भी इसे बना सकते हैं तो हमने सभी बॉल्स बना कर तयार कर लिया है अब हम इसे फ्राइ तक इसे कराहिय करम हो चुका है अने डाल देंगे वह कटोनी तेल तेल को घर्श से तॉच्ड़ कर लेंगे तो अब ये एक तरब से हलका गोल्डन हो चुका है तो अब हम इसे पलट देंगे कर लेंगे और इसे अच्छे से गोल्डन हो चुका है तो अब हम इसे निकाल लेंगे इसी तरह हम सभी बल्स को टैयार कर लेंगे तो हमने इसमें से सभी तेल को निकाल कर इसमें हमने दो बड़े चमच तेल रखा है अब हम इसमें डाल देंगे दस लहसम की कलिया जिसे हमने बाडिक काट लिया है और दो हडी मिर्च जिसे हमने लंबे आकारों में काट लिया है कि इसे कुछ सकेंड के लिए भूलेंगे आप हम इसमें डाल देंगे कि सब्सक्राइब को बूंड अ हम इसमें डाल देंगे एक चमच ठाले डिए बूसक्त एक चमच ग्रीन चिली सॉस, एक चमच सोया सॉस, एक चमच विनेगर और एक बड़ा चमच सेजवान चट्नी और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे हमने यहाँ पर एक चमच कॉर्ण फ्लॉर लिया है अब हम इसमें पानी डाल कर इसका घोल तयार कर लेंगे और इसे हम इसमें डाल देंगे और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे अब हम इसमें डाल देंगे हाप को टोड़ी पानी और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे हमने यहां पे नमक नहीं डाला है क्योंकि सभी सॉस पे नमक होता है अगर आप डालना चाहते हैं तो एक चोथाई छोटी चमच डाल सकते हैं अब हम इसमें बबल्स आने लगे हैं तो अब हम गैस को बंद कर लेंगे और इसमें हम मैगी बॉल्स डाल देंगे और इसे हम अच तो हमने इसे मिला लिया है अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे तो हमने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है अब ये मैगी मैंचूरियन बन कर तयार है आप भी इस रेस्पी को एक बार बना कर जरूर ट्राइ करें और हमें कुमेंट करके बताएं कि आज की ये रेस्पी आपको कैसी लगी अगर आपको ये रेस्पी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें